भारत गौरव आचार्य श्री pulak sagar ji गुरुदेव के प्रवचन और लेटेस्ट धार्मिक भजन व कार्यक्रम निशुल्क देखने व सुनने के लिए हमारे YouTube channel Jinshranam media को आज ही Subscribe करें और सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन पर क्लिक जरूर करें।
सत्य बड़ा नाजुक है। सत्य का दिया जल गया, लेकिन असत्य की आंधियां उसे बुझाने का प्रयास करती हैं। तूफान आएंगे, आंधी आएंगी, दिया बुझेगा। इसलिए भगवान महावीर ने कहा है कि जब दिया जल रहा हो और आंधियां चल रही हों तो उस दिए पर संयम का कांच लगा देना चाहिए, ताकि वह दिया हमेशा हमेशा को रोशन रहे, कोई उसे बुझा ना पाए। संयम सुरक्षा है, संयम अनुशासन है, संयम आत्मोत्थान का प्रथम चरण है। संयम नहीं तो कल्याण नहीं। इसलिए जीवन को संयमित बनाओ। जैन दर्शन में संयम की बड़ी कीमत है। हमारे यहां व्यक्ति नहीं पूजा जाता, हमारे यहां संयम पूजा जाता है। उत्तम व्यक्ति नहीं कहा जाता है, उत्तम संयम कहा जाता है। जिस व्यक्ति के जीवन में संयम आ जाता है वो व्यक्ति सारे जगत में पूज्य हो जाया करता है, सभी उसे प्रणाम करने लगते हैं। संयम होना बहुत जरूरी है। संयम का अर्थ है संकल्प। आदमी के जीवन में हजारों विकल्प हैं, हजारों तरह के तनाव हैं, टेंशन है, डिप्रेशन है। लोग आते हैं कि महाराज बहुत विकल्प उठते हैं मन में, बहुत तनाव, बहुत विचार उठते हैं। यदि ज्यादा विकल्प, ज्यादा तनाव और ज्यादा टेंशन दिमाग में होता है तो ये मान के चलना तुम्हारा जीवन असंयमी का जीवन है। और जो संयम ले लेता है, जो संकल्प ले लेता है, उसके विकल्प अपने आप समाप्त हो जाते हैं। विकल्पों को मिटाने का एक संकल्प ही साधन है। संकल्प करो, विकल्प समाप्त हो जाएंगे। एक रास्ता। एक आदमी ने कहा कि टेंशन बहुत होता है, क्या करे? मैंने कहा कुछ मत करो, करोगे कि टेंशन होगा, टेंशन को मिटाना है तो अटेंशन में रहो। जो अटेंशन में रहेगा उसको कोई टेंशन होने वाला नहीं है। संयम यही कह रहा है कि जीवन को संकल्प से बांध करके चले, लक्ष्य विहीन यात्रा कहीं नहीं पहुंचती है। एक बात ध्यान रखना, आदमी चल रहा है, चल रहा है, चल रहा है, पहुंचा कहां है ये उसे पता ही नहीं है। आदमी चलता तो है, पहुंचता कहीं नहीं है। हम मंदिर जाते हैं, पूजा करते हैं, पाठ करते हैं, पहुंचे कहां? वहीं के वहीं। एक होता है ना कोल्हू का बैल, जो चलता तो बहुत है, उसकी आंख में पट्टी बांध दी जाती है। कोल्हू को जानते हो? तुम लोग तो जानते होगे। कोल्हू का बैल जो होता है उसकी आंख में पट्टी बंधी रहती है, एक लकड़ी के खंबे से बांध दिया जाता है, गोल गोल घूमता है और मन में यही सोचता है बहुत यात्रा हो गई, आज बहुत चल लिया, सुबह से शाम चलते जा रहा, चलते जा रहा, चलते जा रहा है। वह सोचता है कि यात्रा बहुत कर चुका, लेकिन नादान जब शाम को पट्टी खुलती है तो कोल्हू का बैल चलता तो बहुत है लेकिन पहुंचता कहीं नहीं है। जहां से यात्रा शुरू होती है वहीं अपने को खड़ा हुआ। कहीं ऐसा जीवन हमारा तो नहीं। हम उपवास भी करते हैं, एकासन भी करते हैं, धर्म ध्यान भी कर लेते हैं, पूजा पाठ भी कर लेते हैं, माला जाप भी कर लेते हैं, लेकिन जब मौत आके हमारी पट्टियां खोलती है तो लगता है हम चले तो बहुत हैं लेकिन पहुंचे कहीं नहीं है। वहीं के वहीं अपने आप को खड़ा हुआ पाते। विचार करो, पांच पांच पूजा कर ली, घर जाने के बाद क्रोध चालू, त्याग कर लिया, संयम ले लिया, विपरीत परिस्थिति पड़ी, क्रोध चालू, मान बरकरार है, मायाचारी चल ही रही है, पूजन पाठ चल रहा है, इधर धर्म भी चल रहा, उधर कर्म भी चल रहा है, इधर पाप भी चल रहा, उधर पुण्य भी चल रहा है। विचार करिए, ऐसा लगता है कि चले बहुत लेकिन पहुंचे कहीं नहीं। चार शराबी थे, ना जाने उनको क्या सूझी, आवाज सही कर। बोले चलो नौका विहार करते हैं। एक नदी में पहुंचे, नाव में बैठे चारों शराबी चप्पू चला रहे हैं, पतवार चला रहे हैं। कहते हैं कि रात पूरी बीत गई, सवेरा होने को आया, पतवार चारों ने बारी बारी से चलाई। कुछ देर, कुछ घंटे पहले शराबी ने चलाई, कुछ घंटे दूसरे शराबी ने चलाई, चलाते जा रहे, चलाते जा रहे हैं। एक शराबी ने कहा कि यार सुबह होने को आई, उतर के तो देख किनारा दूसरा आया या नहीं आया। शराबी उतरा, उसने देखा, बड़ी जोर से हंसा। अरे उसने कहा पागल तू हंसता काहे को है? दूसरे से कहा तू आके देख ले। वो उतरा, उसने देखा, वो भी बड़ी जोर से हंसा। दो बैठे थे, दोनों ने कहा यार पागलो हंस क्यों रहे हो, बताओ ना अपना किनारा आया कि नहीं आया। तीसरा उतरा वो भी हंसा, चौथा उतरा वो भी हंसा, चारों ठाके मार के हंस रहे हैं। बोले हंस रहे क्यों हैं? बोले यार अपन ने पतवार तो सारी रात चलाई, लेकिन नाव खोलना तो भूल ही गए, नाव तो अभी भी इसी घाट से बंधी हुई है, सारी रात चलाई, नाव वही की वही खड़ी है, लंगर छोड़ना तो भूल ही गए, लंगर तो घाट से ही बंधा हुआ है। मान्यवर, कहीं ऐसा ही तो हमारी जिंदगी नहीं उन शराबियों की तरह। हम त्याग तपस्या सब करते हैं, मगर नाव तो घर से बंधी हुई है, नाव तो परिवार से बंधी हुई है, नाव तो हमारी संसार से बंधी हुई है, नाव नहीं छूटी, कहां पहुंचोगे? मेहनत होगी, पहुंचोगे कहीं नहीं। अपने अंतस को टटोलने का प्रयास करें। कितनी अनासक्ति बढ़ी, कितने पाप कम हुए, कितनी कसायों से मुक्ति मिली। ऐसा लगता है कि एक हाथी जब स्नान करता है, नदी में जाकर के नहाता है और नहाने के बाद घंटों स्नान करता है नदी में डूबकर, और फिर जैसे ही नदी से बाहर निकलता है, धूल पड़ती है, सूंड में भरता है और फिर धूल अपने ऊपर डाल लिया करता है। उत्तम संयम ध्यान रखना, नहाना फिर धूल से स्नान कर लेना, नहाना धोना सब एक सा ही हो गया। मान्यवर, हम भी अपने जीवन में यही कर रहे हैं। संयम होना चाहिए।
संयम एक बंधन है, लेकिन एक बात याद रखना, हर बंधन बंधन नहीं होता। कुछ बंधन ऐसे होते हैं जो मुक्ति में कारण बना करते हैं। संयम एक बंधन है, संयम इंद्रियों का बंधन है, संयम प्राणियों का बंधन है। संयम का अर्थ है अपने मन को बांध करके रखना। लोग कहेंगे चाहते तो मुक्ति है और बंधन की बात कर रहे हैं। कुछ बंधन मुक्ति में कारण होते हैं। एक बेल को यदि ऊपर चढ़ना है घर के ऊपर, तो उस बेल को किसी पेड़ के सहारे से बंधना पड़ता है, उस बेल को किसी लकड़ी के सहारे से बंधना पड़ता है। और जब वह बेल किसी लकड़ी का बंधन स्वीकार कर लेती है तो बेल नीचे नहीं जाती, बेल ऊंचाइयों को प्राप्त किया। एक बात बताओ, कुआं है, बाल्टी है, बाल्टी में रस्सी का बंधन है, ये बंधन उसका पतन है या उत्थान है? विचार करिए। जब वह रस्सी में बाल्टी बंधी रहती है और बाल्टी को जब कुएं में फेंक दिया जाता है और जब बाल्टी पानी में डूब जाती है तो रस्सी का बंधन डूबी हुई बाल्टी को फिर ऊपर लेकर के आ जाता है, उसे ऊंचाइयां प्रदान करे। ये संयम है। संयम माने रस्सी का बंधन। हमारा जीवन एक बाल्टी है, रस्सी एक बंधन है, और वही बंधन उस बाल्टी को ऊंचाइयों पर लाने में कारण बना करता है। मान्य आचार्य शांति सागर जी महाराज प्रथम आचार्य हुए जिनसे श्रमण परंपरा चली है।